नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ विवेक। दुनिया भर में फैला कोरोना वायरस बार-बार अपना रूप बदल रहा है और उसके बाद से पहले से भी ज़्यादा खतरनाक होता जा रहा है। पहली लहर में कोरोना वायरस ने इतना कहर नहीं मचाया था जितना कि रूप बदलने के बाद दूसरी लहर में मचाया। वहीं अब कोरोना ने एक बार फिर से नए वेरिएंट यानी नया रूप ले लिया है। यही वजह है कि कोरोना की तीसरी लहर बेहद खतरनाक बताई जा रही है। कोरोना पर हर दिन रिसर्च चल रही है ताकि कोरोना से जुड़ी जानकारी मिल सके। अब कोरोना को लेकर WHO ने नया खुलासा किया। WHO ने कहा है कि दुनिया के 29 देशों में कोरोना का नया वेरिएंट मिला है जिसका नाम Lambda है। WHO ने बताया कि विशेष तौर पर कोविड का नया वेरिएंट दक्षिण अमेरिका में मिला है। यहां इसकी उत्पत्ति मानी जा रही है। साप्ताहिक अपडेट के तौर पर WHO ने बताया कि कोरोना का यह नया वेरिएंट Peru में पाया गया। Lambda को दक्षिण अमेरिका में उन्नत प्रसार के कारण वैश्विक रुचि के रूप में वर्गीकृत किया गया है। Peru के अधिकारियों ने जानकारी दी है कि अप्रैल 2021 से लेकर अब तक इक्यासी फीसदी संक्रमित मामलों में यही वेरिएंट पाया गया। वहीं चिले में पिछले 60 दिनों में दर्ज किए गए मामलों के 32 फीसदी केसों में कोविड 19 का नया वेरिएंट पाया गया है। इसके अलावा अर्जेंटीना और इक्वाडोर में भी कोरोना के नए वेरिएंट के कई मामले मिले हैं। वहीं WHO ने बताया कि Lambda वेरिएंट्स में म्यूटेशन होते हैं जो संक्रमण को बढ़ा सकते हैं या एंटीबॉडी के लिए वायरस के प्रतिरोध को और ज़्यादा मजबूत कर सकते हैं। हालांकि जिनेवा बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक ये नया वेरिएंट कितना असरदार होगा इसका प्रमाण फिलहाल बहुत सीमित है और Lambda वेरिएंट को बेहतर ढंग से समझने के लिए इस पर ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी किए जाने की ज़रूरत है। WHO ने कहा है कि वेरिएंट Lambda कोरोना के संक्रमण की क्षमता को बढ़ा सकता है या फिर एंटीबॉडी के लिए वायरस के प्रतिरोध को और भी ज़्यादा मजबूत कर सकता है। समय के साथ-साथ बढ़ते हुए प्रसार के साथ-साथ कोरोना की घटनाओं में वृद्धि हुई है। WHO ने जानकारी दी है कि Lambda वंश में उत्परिवर्तन होता है जो संक्रमण क्षमता को बढ़ा सकता है या एंटीबॉडी के लिए वायरस के प्रतिरोध को मजबूत कर सकता है। WHO ने चिंता जताई है कि संक्रमण का ये वेरिएंट कहीं दुनिया भर में ना फैल जाए। हाल ही में डेल्टा वेरिएंट ने भी दुनिया की चिंता बढ़ा दी थी। ब्रिटेन ने दावा किया था कि उसके देश में 11 दिन में मामले दोगुने हो गए और इसका जिम्मेदार डेल्टा वेरिएंट को माना जा रहा है। Lambda वेरिएंट म्यूटेट होता है जो संक्रमण क्षमता को बढ़ा सकता है। साथ ही संक्रमण के इस स्वरूप के सामने एंटीबॉडी भी असर नहीं करेगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।